हमारे channel Gyan the treasure subscribe करने के बाद आप ये बेल आइकन दबाएंगे तो हमारे जितने भी अपलोड्स हैं, जितने भी पॉपुलर अपलोड्स हैं, वो आपके पास ऑटोमेटिक मिलते चले जाएंगे और साथ में आपको मिलेंगे हमारे सारे पॉपुलर चैनल्स जिसे देखकर आप इंटरटेन होंगे। So please subscribe my channel and please tap the bell. Thank you.
आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि धन की देवी माँ लक्ष्मी को उल्लू की सवारी ही क्यों पसंद है, या दूसरे शब्दों में यूं कह लीजिए कि देवी लक्ष्मी ने उल्लू को ही अपना सवारी क्यों चुना, क्या कारण था। चलिए एक चीज मैं आपको बता दूं कि माँ लक्ष्मी संपन्नता और धन्य धान्य की प्रतीक है, जिन्हें सभी देवी देवी देवताओं में सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है, पर उनका जो वाहन है वो उल्लू है। तो संपन्नता और ऐश्वर्य की देवी ने एक ऐसे पक्षी को अपना वाहन चुना जिसे विपत्ति, गरीबी और नाश का प्रतीक ठहराया जाता है। तो क्यों मां लक्ष्मी अभाव के इस प्रतीक पर विराजमान हुई है? अब मैं आपको बताता हूं कि असल में उल्लू के बारे में बताई गई ये जो धारणा है वो बिल्कुल गलत है। भारतीय संस्कृति में उल्लू को बहुत महत्व दिया गया है, क्योंकि यह पक्षी मां लक्ष्मी का एक तो वाहन है। उल्लू को किसी भी धर्म ग्रंथ में मूर्ख नहीं माना गया है। लिंग पुराण में कहा गया है कि नारद मुनि ने मान सरोवरवासी उल्लू से संगीत शिक्षा ग्रहण करने के लिए उपदेश दिया था। वाल्मीकि रामायण में उल्लू को मूर्ख के स्थान पर अति चतुर कहा गया है। तो ऋषियों ने गहरे अवलोकन तथा समझ के बाद ही उल्लू को श्री लक्ष्मी का वाहन बताया और उन्हें मालूम था कि पाश्चात्य संस्कृति में भी उल्लू को विवेकशील माना गया है। तंत्र शास्त्र के अनुसार जब लक्ष्मी एकांत, शून्य स्थान, अंधेरे, खंडहर, पाताल लोक आदि स्थानों पर जाती हैं, तब वो उल्लू पर सवार होती है, तब उन्हें उल्लूक वाहिनी कहा जाता है। तो असल में उल्लू के बारे में बताई गई जितनी बातें हैं कि मूर्ख है, ये है, मतलब उससे दरिद्रता आती है, बिल्कुल गलत बात है। तो मूर्ख कदापि नहीं है। उल्लू दिन में नहीं देख सकता, जिसके कारण इसको निशाचर कहा जाता है। लेकिन अपने इसी गुण के कारण न सिर्फ ये रात में देख सकता है बल्कि अपने शिकार पर भी नजर रख सकता है। तो ऋषियों ने गहन अवलोकन और सूझबूझ के बाद ही लक्ष्मी को उल्लू वाहिनी कहा है। महालक्ष्मी मुख्य रूप से शुक्र ग्रह की अधिष्ठात्री देवी है। कालपुरुष सिद्धांत के अनुसार शुक्र को धन वैभव का देवता माना जाता है।
एक पौराणिक मान्यता के अनुसार मां लक्ष्मी समुद्र से प्रकट हुई और भगवान विष्णु की सेवा में लग गई। इनका स्वभाव चंचल माना गया है, जिस कारण इनके उपयोग और आराधना में बेहद सावधानी की जरूरत पड़ती है। उल्लू जो स्वभाव से अज्ञान का प्रतीक है, कहने का अर्थ है कि यदि लक्ष्मी का उपयोग अज्ञान के साथ होगा तो वह केवल भोग और नाश तक ही सीमित रह जाएगा, और यदि सूझबूझ के साथ होगा तो दान परोपकार की दिशा में इस्तेमाल होगा। तो लक्ष्मी का वाहन उल्लू स्वभाव से रात में देखने में सक्षम होता है। भगवान विष्णु की प्रिय लक्ष्मी गरुड़ पर बैठकर भक्त के यहाँ धार्मिक कृत्य होने पर सदा आती है, परंतु जब कोई मात्र लक्ष्मी का ही ध्यान करता है, सतमार्ग को छोड़कर साम दाम दंड भेद से, तो लक्ष्मी को ही जीवन का उद्देश्य बना लेता है, तो व्यक्ति चरित्रहीन होकर श्रीहीन हो जाता है। तो ऐसे व्यक्ति के यहाँ लक्ष्मी उल्लू पर बैठकर अकेले ही आती है। उल्लू अमंगल कारक पक्षी है जैसा माना जाता है, जबकि गरुड़ जी सर्व अमंगलों के नाशक हैं तथा भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी के परम पुनीत वाहन हैं। तो अतः जहां जप जाप पाठ देव पितृकर्म दान पुण्य और अतिथि सत्कार होता है, वह लक्ष्मी विष्णु सहित गरुड़ जी पर सवार होकर पधारती हैं। और जहां अनाचार, पापाचार, अत्याचार, शराब, वेश्यागमन, इन सब चीजों पर रुपया खर्च हो रहा हो, तो लक्ष्मी अकेली उल्लू पर बैठकर आती है। काम पुरुष सिद्धांत के अनुसार राहु को पाताल का स्थान प्राप्त है तथा कुंडली में राहु का पक्का घर छठा स्थान होता है और राहु को कुंडली के भाव नंबर आठवें, तीसरे और छठे में श्रेष्ठ स्थान में माना गया है। तो कुंडली में काला धन अथवा छुपा हुआ धन छठे और आठवें भाव में दिखता है। अब हम आते हैं कथा के ऊपर कि एक्चुअली में हुआ क्या था। एक बार सभी देवी देवता अपना अपना वाहन चुनने लगे। जब लक्ष्मी जी की बारी आई तो सोचने लगे कि किसे अपना वाहन चुने। लक्ष्मी जी वो अपना वाहन चुनने में सोच विचार कर रही थी। उतनी देर में पशु पक्षी लक्ष्मी जी का वाहन बनने की होड़ में आपस में लड़ाई करने लगे। इस पर लक्ष्मी जी ने उन्हें चुप कराया और कहा कि प्रत्येक वर्ष कार्तिक अमावस्या के दिन मैं पृथ्वी पर विचरण करने आती हूँ। उस दिन मैं आप में से किसी एक को अपना वाहन बनाऊंगी। अब कार्तिक अमावस्या के रोज सभी पशु पक्षी आंखें बिछाए लक्ष्मी जी की राह निहारने लगी। रात्रि के समय जैसे ही लक्ष्मी जी धरती पर पधारी तो उल्लू ने अंधेरे में अपनी तेज नजरों से उन्हें देखा और तीव्र गति से उनके समीप पहुंच गया और उनसे प्रार्थना करने लगा कि आप मुझे अपना वाहन स्वीकार करें। लक्ष्मी जी ने चारों ओर देखा, उन्हें कोई पशु पक्षी नजर नहीं आया, तो उन्हें खुशी खुशी उसे ही अपना वाहन स्वीकार कर लिया। तो लक्ष्मी जी ने उल्लू को अपना वाहन बनाकर धरती की परिक्रमा की और तब से लक्ष्मी जी का वाहन उल्लू हो गया।
और एक चीज मैं और आपको बताऊं, अब रात को कौन देखेगा? रात को तो उल्लू ही देख सकता है, तो सीधी बात है उल्लू ही उनका जो वाहन है वही बन सकता है। आम जनमानस उल्लू को अशुभ मानते हैं, उसे बेवकूफ या मूर्ख समझा जाता है। महालक्ष्मी मूलतः रात्रि की देवी है तथा रात के समय उल्लू सदा क्रियाशील रहता है। उल्लू पेट भरने हेतु दिन के समय में अंधा बनकर अर्थात कोल्हू का बैल बनकर कार्य करता है तथा संपूर्ण दिमाग के साथ रात में जागकर और आंखें खोलकर कार्य करता है। लक्ष्मी का वाहन निशाचर उल्लू है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि माता लक्ष्मी जब भी आती हैं तो रात्रि के वक्त ही आती हैं और इसलिए उनका सवारी उल्लू है, क्योंकि वो रात में देख सकता है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए, और हम चाहेंगे यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आप उन्हें शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।